तुम जो गुस्सा भी करो तो मुझे प्यार लगता है, जाने क्यों मैं तो जो भी कहूँ तुम्हें इकरार लगता है, जाने क्यों छोड़ो भी ये अदा, पास आके जरा बात दिल की कोई कह दो ना। हे सोना हे सोना हे सोना हे सोना।
हाय गाइस, कैसे हो आप सब लोग? I hope आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। मैं भी बहुत अच्छी हूँ और अभी मैं इसकी वजह से थोड़ा बोल नहीं पा रही हूँ, बट या uh, आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ uh, अपना ब्राइडल लुक। इससे पहले भी मैंने एक ब्राइडल लुक किया हुआ है, बट आप लोगों को वो नहीं पसंद आया था। सो, मैंने सोचा मैं क्यों ना एक ब्राइडल लुक करूँ। सो, मैंने उसके लिए सारा अरेंजमेंट किया, लाइक ज्वेलरी ये सब वगैरह वगैरह सब कुछ। सो, कैसा लग रहा है? फर्स्ट ऑफ ऑल बहुत मेहनत से क्रिएट किया है, लेकिन लुक बहुत ज़्यादा इजी है सच में गाइज। सो, कैसा लग रहा है सबसे पहले कमेंट करके बताओ, और वीडियो पसंद आएगी ना तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट कर देना, बहुत मेहनत लगती है। या I know मैं बहुत दिनों बाद शूट करके डाल रही हूँ कोई वीडियो, बट मेरे को ना मेरे घर पे भी थोड़े से गेस्ट आए हुए थे तो इसलिए मेरे पास भी टाइम नहीं नहीं था। So guys, if you like my content so please do subscribe my channel. Now without any waste of time let get started. कैसे हो आप सब लोग? या I know मैं बहुत दिन बाद अभी वीडियो बना रही हूँ फाइनली, लेकिन मैं ब्राइडल लुक कर रही हूँ। बहुत लोगों का कमेंट्स आ रहे थे कि दीदी ब्राइडल लुक करो ना। फाइनली मेरे को जो भी मेरे पास ड्रेस था मैंने अपनी बुआ से लिया, ज्वेलरी वगैरह अरेंजमेंट की, मतलब अरेंजमेंट क्या मैंने अपने खुद ही से मंगाई है, किसी से ली नहीं है। और जितने भी प्रोडक्ट्स मैं अभी आज यूज़ कर रही हूँ ना, सभी मेरे नए प्रोडक्ट हैं, न्यूली लॉन्च प्रोडक्ट्स हैं। अच्छा, सबसे पहली बात मैं आपसे ये पूछना चाहती हूँ कि लुक कैसा लग रहा है इस बार का। अभी मैं भी धीरे धीरे सीखती जा रही हूँ। अब मैं डेली वीडियो बनाने का सोच रही हूँ क्योंकि बहुत ज़्यादा गैप हो गया है, घर पे गेस्ट आए हुए थे। जैसे कि मैंने बोला कि सारे न्यू प्रोडक्ट्स यूज़ कर रही हूँ, तो पहले मैंने मिनिमलिस्ट का टोनर लिया, स्टे क्वर्की का अगेन मैंने, मुझे ब्रांड ने खुद सेंड किया है अभी प्राइमर ऑयल, वो भी नया ही था, पुराना वाला भी है मेरे पास। बायोटिक की कोकोनट वाली I think ये क्रीम है, बहुत मॉइस्चराइजिंग वाली क्रीम है। पर्पल के प्रोडक्ट्स, ओ my God, बहुत अच्छे वाले प्रोडक्ट्स हैं। ये है लिप बाम पर्पल की, I love this lip balm. आप लगाओगे ना तो आपका मन करेगा लगाते ही रहें लगाते ही रहें। माई ग्लैम का लगा रही हूँ टिंटेड प्राइमर, इसमें हल्का सा टिंट है, जैसे के ब्यूटी में भी एक आता है ऑरेंज कलर करेक्टर वाला प्राइमर, सो ये भी वैसा ही है। पोर्स ज़रूर, सॉरी सॉरी प्राइमर ज़रूर लगाया करो, आपके जितने पोर्स होते हैं ना सब ब्लर हो जाते हैं, आप बिल्कुल स्मूथ हो जाता है आपका बेस। ये है मार्स का four in one eyebrow kit.
ये मैंने मिनीसो का ब्रश लिया, आईब्रो ब्रश, और इससे मैंने डार्क ब्राउन शेड लेके, ग्रे शेड लेके मिक्स करके अपनी आईब्रोज़ को फिल किया है। And you can see guys, जल मतलब अच्छा नहीं लग रहा था आज, आईब्रोज़ फिल नहीं हो पा रही थी ना। फिर मैंने पहले को आईब्रोज़ को फिल किया, उसके बाद मैंने कंसीलर की हेल्प से एडजस्ट क्लीन कर ली। अभी मैं जस्ट उसको टैप टैप कर रही हूँ ताकि कोई भी हार्श लाइन ना दिखे, है ना। नाउ अभी मैं ले रही हूँ ये पर्पल की, ये है कलर करेक्टर वाली पैलेट। खुद मुझे ब्रांड ने सेंड किए हैं इसके products and I love this products. सच में मतलब मुझे पर्पल के प्रोडक्ट बहुत पसंद आए। ये सारे ही जितने मुझे भेजे हैं ना उन्होंने न्यूली लॉन्च्ड हैं I think. ये पता नहीं, लेकिन मेरे को जो और अभी मैं आपको दिखाऊंगी फेस पैलेट वगैरह वगैरह, वो जहाँ जहाँ पे मेरे को थोड़े बहुत दाग थे पिंपल्स के, ऑरेंज कलर करेक्टर लगाया एंड नायका के कॉम्पैक्ट से सेट कर लिया। अच्छा आज मेरा देखना मैंने क्या किया, तीनों के शेड गलत है मेरे पास तो मैंने तीनों को ही मिक्स कर दिया। जैसे ये लैक्मे का मंगाया, इसमें थोड़ा सा ऑरेंजिश शेड आया है, तो मैंने सोचा मैं और इन इन दोनों का जो शेड है ना, मैंने सोचा इसमें मिलाती हूँ, थोड़ा कलर करेक्टर का काम कर देगा ऑरेंज वाला, और तो क्या ही। फिर मैंने इसको मिक्स किया अपनी स्किन पे, मैंने इसको डॉट डॉट करके लगाया और कंसीलर नहीं लगाया क्योंकि कंसीलर की एज सच कुछ नीड नहीं थी इस इन इतने अच्छे फाउंडेशंस लगाने के बाद। You can see. अच्छा कभी भी ना थोप मत लेना, डायरेक्ट मत आप उठा के बस लगाने लगना, डॉट डॉट करके लगाना। फिर मैंने सेटिंग स्प्रे किया स्विस ब्यूटी वाला एंड जस्ट up tap tap, please drag मत करना, ड्रैग करोगे ना तो वो जो फाउंडेशन है ना उसकी आपको कवरेज नहीं पता चलेगी और वो अपनी जगह से हट हो जाएगा मतलब। चलो अच्छा आप डिफरेंस देख सकते हो। अभी ये मैंने इसको बहुत अच्छे से ब्लेंड कर लिया है और मेरी जो आईज़ की लिड है ना वहाँ पे बहुत ज़्यादा क्रीज कर जाता है, लाइन लाइन आ जाती है मतलब। ये है मिनीसो का ब्रश, ये मैंने अपने मिनीसो हॉल में शेयर भी किया था पर आज तक खोला नहीं क्योंकि मुझे दो सेट रिसीव हुए थे, एक जो मैं अभी यूज़ करती हूँ। सो इसमें से मैंने वो फ्लफ़ी वाला ब्रश लिया, मैंने सोचा आज क्यों ना ट्राई करूँ, कुछ इंटरेस्टिंग ही करते हैं। सो, इससे मैंने अपनी लिड सबसे पहले सेट की क्योंकि मेरे लिड्स में ना बहुत ज़्यादा लाइंस आ जाती हैं। नेक वगैरह अपना कर लिया मैंने, पूरा अपना फेस मैटिफाई कर लिया। मेरा कॉम्पैक्ट का शेड मुझे नहीं सही सही नहीं लग रहा था। अच्छा मनीष मल्होत्रा वाली आई शेडो पैलेट ली, बहुत अच्छी वाली पिगमेंटेशन देती है ये पैलेट। मिनीसो का ये वही फ्लफ़ी वाला ब्रश लिया, इससे जस्ट मैं अपनी क्रीज बिल्डअप कर रही हूँ ट्रांजिशन वाला शेड, ट्रांजिशन शेड लेके। फिर लाइट पिंक कलर लिया, बेबी पिंक, उसको लेके अपनी क्रीज लाइन पर बिल्ड करती जा रही हूँ, you can see अच्छे से।
आई मेकअप बहुत ही ज़्यादा लुक, बहुत ही ज़्यादा लक अच्छा रहा था, लेकिन बहुत ईजी था। फिर ये डार्क पर्पल मेरे लहंगे से मैचिंग लिया, जस्ट कॉर्नर में लगाऊंगी, एंड ऑफ the corner, क्या बोलते हैं इसको, एंड ऑफ the lid, हाँ वहाँ पे मैं इसको प्लेस कर रही हूँ, ठीक है। प्लेस करने के बाद ज़्यादा ब्लेंड ब्लेंड नहीं किया, बस वहीं प्लेस करना था और ब्यूटी ब्लेंडर से क्लीन कर लिया, ठीक है। कंसीलर लिया ब्लू हेवन का, क्रीज वो सॉरी कट क्रीज क्रिएट करने की कोशिश कर रही हूँ, वैसे करती नहीं हूँ कभी, बट मेरे को लगा ब्राइडल लुक है तो कुछ अच्छा थोड़ा सा ट्राई करते हैं। तो कट क्रीज मैंने ऑफ कैमरा की, क्योंकि ना यार मेरे को डर लगता है फिर <laughs> ख़राब ना हो जाए। फिर इसको हल्का सा सेट कर लिया, सेट तो ज़रूर कर लेना क्योंकि ये ना फिर क्रीज होता है, मतलब लाइंस आ जाती हैं तुरंत। गोल्डन शेड लिया, गोल्डन शिमर वाला शेड लिया, उसको मैंने अपनी पूरी जितनी मैंने क्रीज कट क्रीज बनाई ना उसके ऊपर जस्ट प्लेस कर लिया, ओके। या you can see मैं इसको प्लेस कर रही हूँ। और फिर ये मैं क्या कर रही थी, हाँ मैं बस उसको सेट कर रही हूँ कलर से कि ताकि लगे कि हाँ कट क्रीज क्रिएट किया, ऐसे ही नहीं लगा लिया है।
जब भी आप कट क्रीज क्रिएट करो ना तो अपना पाउडर से सेट ज़रूर करना, ठीक है, जैसे कि अभी मैंने किया है। मैं आपको छोटा छोटा भी बताती जाती हूँ, लाइक आपको कुछ मतलब प्रॉब्लम ना हो और आप इजीली समझ जाओ। यहाँ पे मैं ना गोल्डन शेड ले रही हूँ, ये बहुत पिगमेंटेशन वाली पैलेट थी मनीष मल्होत्रा की। फिंगर से लगाओगे ना तो पिगमेंटेड पिगमेंटेशन ज़्यादा देती है,
और ब्रश की हेल्प से लगाओगे तो आपका पिगमेंटेशन थोड़ा सा कम देगी। सो, इसलिए मैं आपको सिखाती जा रही हूँ यार, आज पता नहीं क्या हो गया है। एनीवेज मेरी कट क्रीज बहुत अच्छी लग रही थी मेरे को, मेरे ड्रेस से लाइक मेरे लहंगे से मैचिंग थी। मतलब आई शेडो थोड़ा सा मिक्स वाला किया था, लाइक मैचिंग होना चाहिए था थोड़ा सा, I look काफ़ी अच्छा हुआ है। फिर मैं ले रही हूँ मामाअर्थ का कोल काजल, ये पेंसिल वाला है। Upper water line lower water line में लगाऊंगी अच्छे से, because bridal look है तो अच्छे से ही हमें करना है। स्टे क्वर्की का न्यूली लॉन्च्ड है I think ये आईलाइनर। इसकी जो टिप है ना वो बिल्कुल स्केच वाली है, लाइक स्केच वाला जो नहीं होता आईलाइनर, बिल्कुल वैसी है। और यहाँ पे जैसे ही मैंने पूरा आईलाइनर किया ना क्रिएट, उतने में मेरे आंसू ऐसे गिरे ना कि मैं आपको क्या ही बताऊँ। और फिर मैं टिश्यू पेपर से पोछा। अच्छा ये है आईब्रो पैलेट है मार्स की, इस ये ना बहुत पिगमेंटेशन देती है, तो इसका जो ब्लैक शेड है ना उससे मैं अपने लाइनर के नीचे ना स्मोकी स्मोकी वाला लुक दे रही हूँ।
अपनी आईज़ में। ज़रूरी नहीं कि वो आई शेडो पैलेट है तो हम उसको आई शेडो की तरह ही, सॉरी आईब्रो में ही लगाएं। हम मैंने उसको थोड़ा नीचे स्मज भी किया क्योंकि मुझे ब्लैक शेड चाहिए था ना, और ये बहुत ज़्यादा पिगमेंटेशन दे रहा था, ठीक है। फिर है ये पर्पल का newly launch mascara, one of the best mascara, packaging, colour ऊपर से, और मतलब काफ़ी क्वांटिटी भी है इसकी, तो काफ़ी मेरे को पसंद आता है ये वाला मस्कारा मस्कारा या then आप डिफरेंट दे सकते हो यार, नेचुरली ना वॉल्यूम कर देता है आपकी लैशेस को। फिर यहाँ मेरे आंसू गिर रहे थे बहुत मेहनत से। अगर पता है इतने मेकअप लगाने के बाद अगर फिर आंसू आता ना तो फिर ख़राब हो जाता। फिर ये ब्रांड ने भेजी है मुझे पर्पल की newly launched palette, eye sorry ये फेस पैलेट है, इतनी सुंदर। आज तक मैंने, मेरे डेढ़ साल होने वाले हैं, मैंने आज तक कोई फेस पैलेट ट्राई नहीं की थी। ब्लश, हाइलाइटर ये सब तो मैंने बहुत यूज़ किया हुआ है, पर फेस पैलेट आज आज तक इससे पहले नहीं ट्राई की थी। सो ये जो फेस पैलेट है ना, काफ़ी ज़्यादा पिगमेंटेशन दे रही थी। इसका कॉन्टोर शेड लाइट कलर का था, मतलब मेरी स्किन के ऊपर ठीक था। ब्लश बहुत सुंदर है, हाइलाइटर बिल्कुल चंकी पार्टिकल्स नहीं है उसमें। जॉ लाइन, क्यूपिड्स बो, नोज़ में, चिन एरिया, यहाँ सब ना कॉन्टोर करूँगी। और नोज़ में अपने मैं फ्लैट ब्रश से कर रही हूँ because ये ना ब्राइडल लुक है तो थोड़ा देख के करना पड़ेगा। फिर भी मैं जल्दबाजी कर रही थी because time बहुत ज़्यादा हो गया था। कल बनाते बनाते I think मुझे तीन बज गए थे, मेकअप वेकअप उतारा तब ना।
अच्छा, आप देख रहे हो मैंने ब्लश कहाँ लगाया है, जहाँ पे मैंने कॉन्टोरिंग की है ना, कॉन्टोरिंग और ब्लश दोनों मिक्स कर देती हूँ। पहले मैं ब्लेंड नहीं करती हूँ, फिर इसके ऊपर ब्लश लगा के फिर ब्लेंड करती हूँ, बहुत अच्छा लुक आता है। ये मैंने स्वाति बामरत सीखा था। क्यूपिड्स बो पे और आइज़ के कॉर्नर में यहाँ पे हर जगह मैंने हाइलाइटर लगा लिया। पर्पल का हाइलाइटर ना मतलब चंकी पार्टिकल्स नहीं है, जबकि वेट एंड वाइल्ड में भी चंकी पार्टिकल्स हैं। ये है माई ग्लैम की लिप लाइनर। आप कोई भी अपने लिप लाइनर ले सकते हो। यहाँ तो मेरे पास सिर्फ एक ही, मेरे इतना मेकअप है पर मेरे पास लिप लाइनर नहीं है, बहुत एक ही है, बस एक ही, एक दो ही है, मतलब ज़्यादा नहीं है। लाइनर कर लिया। उसके बाद ये है मामाअर्थ की न्यूली लॉन्च लिपस्टिक्स, सीरम्स वाली लिपस्टिक है, नेचुरली मैट हो जाती है। ये भी मेरे को खुद ब्रांड ने सेंड की थी और मैंने सोचा मैं रेड वेड तो लगाती रहती हूँ, क्यों ना मैं कुछ ऐसा हट के शेड ट्राई करूँ, तो इसके साथ मैचिंग भी था। मतलब आप देखना ना, मेरी चूड़ियाँ वगैरह सब मैचिंग थी। फिर देखना मैं अभी मैं अपने बाल खोल रही हूँ और थोड़ा बहुत दिमाग लगा लगा के करूँगी कुछ ना कुछ, जो सोचा था वही। पर मेरे को ऐसा लग रहा था कि लुक, मतलब मेरे को अंदर से मैं सेटिस्फाई नहीं हो रही थी, मतलब मैं सेटिस्फाई नहीं हो रही थी इसलिए। पर देखो, अच्छा अभी यहाँ पे मैं ऐसे करके दो जो पफ वाले नहीं होते, आप देखो मेरे टेबल पे रखा भी हुआ है, वो लगा रही हूँ मैं, ताकि यहाँ से थोड़ा सा फूला फूला लगे और बीच की मांग से मैं आ, मांग टीका लगा सकूँ ऐसा। हम्म
देखो बन गया। उसके बाद यार थोड़ा बहुत, अब मैं प्रोफेशनल आर्टिस्ट तो नहीं हूँ ना यार, पर जितना मेरे से होता है मैं करती हूँ। अभी बस वहाँ पे पोनी टेल बांध लूँगी, छोटा सा जूड़ा बना लूँगी। और या नेक्स्ट वीडियो कौन से टॉपिक में बनाऊँ वो भी कमेंट करना। अच्छा गाइस, मेरी इंस्टाग्राम आईडी है दी खुशिका ऑफिशियल, जाके ज़रूर फॉलो करना। मैं वहाँ पे ना मैं बहुत अच्छी अच्छी रील्स भी डालती हूँ सच में। मैंने यहाँ पे जो बन बनाया हुआ है ना, बस मैं इसको कोशिश कर रही हूँ कैसे करके ये टिक जाए भाई आखिरी तक। मेरे ये थ्री रोज़ है मेरे पास, मेरे करण अर्जुन <laughs> थ्री रोज़ दिख रहे हैं आपको। तो ये मैं बस साइड में लगा लूँगी, क्योंकि यार ये ब्राइडल लुक है ना, तो ब्राइड्स जो होती है ना वो लगाती हैं ऐसा रेड कलर का। तो मेरा एक पिंक भी है ना मेरे पास, तो वो सूट कर रहा था इसके ऊपर, क्योंकि मेरा लहंगा भी थोड़ा सा पिंक कलर का था। लुक कैसा टर्न आउट हुआ है कमेंट करना, मुझे खुद का तो समझ ही नहीं आता है लुक वगैरह, आप ही मेरे को बता देना। अच्छा, मैंने ज्वेलरी मंगाई हुई थी सुखी सुखी या ब्रांड था सुखी, और ये वाली ज्वेलरी तो यार बीच में बहुत चली थी और बहुत अफोर्डेबल प्राइस में मुझे बहुत मतलब अच्छा मिला है। मैंने ऐसा सोचा था कि आ, मतलब ढीला होगा या लूज़ होगा या कुछ होगा, ढाई सौ रुपये में तीन सौ रुपये में कहाँ मिलता है, लेकिन मिल गया अच्छा खासा। इयररिंग की बहुत अच्छी थी और अफोर्डेबल है मतलब, ठीक है। इसका मांग टीका भी काफ़ी अच्छा आया था। हम्म मांग टिक्का लगाया, लुक कंप्लीट किया। और इसमें नथ नहीं मिली थी, वो जो मैंने पहनी थी ना वो मुझे कहीं और से मतलब मैंने ख़रीदी थी या मीशो की I think. फिर है ये चूड़ियों का सेट मैंने मंगाया है पूरा, पर वो मुझे अंदर नहीं जा रहा था, छोटा था और मैं रिटर्न भी नहीं कर पाई उसको। तो आप ये कर लेना हाथ में, आपको क्या मुझे ही करना है वैसे। हाथ में बस मैंने लोशन लगाया, ये एल्प्स गुडनेस का था, वो भी मुझे ब्रांड ने सेंड किया है। और जस्ट चूड़ियाँ देखो मैंने पेयर अप की हैं, लाइक रेड रेड और पिंक का कॉम्बिनेशन करके जोड़ा है। जा नहीं रही थी अंदर, पर फिर भी मैंने कैसे करके और डाल ही दिया, मतलब नहीं अंदर जा रही थी। बहुत थोड़ा सा साइज़ छोटा आ गया है, पर अब रिटर्न नहीं हो सकती। पर मतलब अच्छा था मेरे को जितने भी मतलब इसका पूरा सेट है मेरे पास, मतलब कलरफुल। आप मतलब एक बार ले लो, फिर आपको जो भी कोई लहंगा वहंगा पहनना है उसके मैचिंग का आप उसमें से एक सेट निकाल लो। फिर बस सब कुछ हो गया, अब बचा है नथ। तो नथ भी एकदम डिट्टो मैचिंग थी बिल्कुल। और अभी इस टाइम जब मैं वीडियो बनाई थी तो टाइम एक बज गया था बनाते बनाते। फिर फ़ोटोज़ खींचो थंबनेल के लिए, ये वो दुनियादारी। अच्छा यहाँ पे मैंने ना बिंदी लगाई छोटी, बड़ी लगा रही थी ना तो मेरे को सूट नहीं कर रही थी इसलिए, क्योंकि बहुत हैवी हैवी सा सब कुछ था ना इसलिए।
यहाँ पर मैं फेक नेल्स लगाऊंगी क्योंकि it's a bridal look. So bridal में मैंने सोचा क्यों ना, मैंने अब इतना किया, मेरा मन नहीं कर रहा था नेल्स लगाने का सच में। फिर मैंने सोचा कोई बात नहीं, लगा ही लेती हूँ। वैसे तो मेरे रियल नेल्स भी काफ़ी बड़े हो रहे हैं, बट कोई बात नहीं। वहाँ देख के लगा रही थी, लग चुके। अभी मैं माई ग्लैम की नेल पेंट लगाऊंगी, ठीक है। माई ग्लैम की नेल पेंट अभी थोड़ा सा जुल्फे वुल्फे निकाल ली मैंने। और ये है माई ग्लैम की पिंक कलर की नेल पेंट, क्योंकि मेरे पास डिट्टो बैगनी कलर की तो थी नहीं ऐसा, तो मैं मेरे पास ऐसा पिंकिश कलर नहीं था, तो मेरे पास जो भी था मैंने लगा दिया। और ज्वेलरी में भी ना कलर रेड कलर का आया है, मैंने ऑर्डर पिंक किया था, पर मैंने सोचा कोई बात नहीं, मेरा काम तो चल जाएगा। अच्छा लग रहा था ओवरऑल लुक। आपको कैसा लगा कमेंट करके बताओ। और गाइस नेक्स्ट कौन से टॉपिक में वीडियो बनाऊँ ना, मेरे को वो भी बताना। अभी यहाँ पे मैं अपनी नथ पहन लेती हूँ, पहले से मैंने इसलिए नहीं पहनी ना क्योंकि मेरे को दर्द होता है यार। <laughs> अच्छा चलो, मैंने ये कर लिया है, या पूरा लुक कंप्लीट हो गया है। आपको कैसा लग रहा है कमेंट करना, इंस्टाग्राम पे डी एम करना, ज़रूर फॉलो करना मेरे को इंस्टाग्राम पे, वहाँ पे भी मैं ना रील्स वगैरह बनाती रहती हूँ। सो, मैं मिलती हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। थोड़ा बहुत पल्लू वल्लू ले लूँ सर में <laughs> क्योंकि ब्राइडल तो लेती ही हैं। चलो अच्छा, बाय, लव you. हाँ।